दोस्तों, आज मैं आपको प्रैक्टिकली समझाता हूँ कि जो बीम है उसमें स्ट्रिप हमको किस टाइप से प्रोवाइड करना चाहिए। यहाँ पे देखिए दो मेन मैंने मेंशन कर रखा है, जिसका पैर का डिस्टेंस है इसका थ्री फीट और इसका है वन फीट। अब यहाँ पे देखिए दोनों के ऊपर हम क्या है सेम लोड रखते हैं फिफ्टी के जी और फिफ्टी के जी, लेकिन ये क्या है कि जो कम टाइम में ही क्या है परेशान हो जाएगा, और लेकिन ये जो है इंसान वो काफ़ी देर तक इस वेट को सहन कर सकता है क्योंकि जो इसका डिस्टेंस है पैरों का वो कम है। तो इसी टाइप से क्या है कि जो बीम है उसमें हम स्ट्रिप प्रोवाइड करते हैं तो उसका देखिए तरीका क्या होता है कि जो कॉलम के पास है एल बाई फोर पार्ट है उसमें हमको hundred M M centre to centre रखना है जो स्पेसिंग है उसका स्ट्रिप का, और जो एल बाई टू पार्ट है जो मिडिल पार्ट उसमें क्या करना है कि eight inch means two hundred M M centre to centre रखना है, ठीक है, उनका स्पेसिंग। और इधर भी हमको क्या करना है वन हंड्रेड पे। अब यहाँ पे देखिए जैसे दूसरा है मैंने यहाँ पे जो बीम बना रखा है उसमें क्या है कि जो स्पेसिंग है स्ट्रिप का वो थ्री हंड्रेड पे है। तो देखिए जो लोड सहन कर पाएगा ज़्यादा वो कौन सा बीम लोड कर पाएगा, ये वाला, क्योंकि इसका जो स्ट्रिप है का डिस्टेंस है स्पेसिंग वो क्या है ज़्यादा है, ठीक है। तो इसलिए क्या है कि इसमें क्या है कि ज़्यादा टाइम होने पर ये इसमें क्रैक आना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसलिए दोस्तों क्या होता है कि जो स्ट्रिप है उसका प्रॉपर तरीका आपको पता होना चाहिए कि हमको कौन सी जगह पे स्ट्रिप को कितने स्पेसिंग पर प्रोवाइड करवाना है।